नमस्कार दोस्तों, और Study with Gyan Prakash में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से शिक्षक भर्ती परीक्षा 2.0 का आयोजन किया जा रहा है और बहुत ही तीव्र गति से इसके लिए जो प्रोविजनल आंसर की है और साथ ही साथ क्वेश्चन बुकलेट को भी ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी कर दिया जा रहा है, तो इससे बहुत ही राहत मिल रही है अभ्यर्थियों को। साथ ही साथ वे अभ्यर्थी जो इस बार परीक्षा नहीं दे रहे हैं लेकिन शिक्षक भर्ती परीक्षा 3.0 जो कि अगस्त सितंबर में संभावित है उसकी तैयारी कर रहे हैं, तो उनके लिए भी ये प्रक्रिया काफ़ी अच्छी है कि उनको क्वेश्चन पेपर और प्रोविजनल आंसर की मिल रही है। फिलहाल यहाँ पर बात कर रहे हैं ऑब्जेक्शन के बारे में, तो यहाँ पर ऑब्जेक्शन भी साथ ही साथ इनवाइट किए जा रहे हैं और दो दिनों का समय मात्र दिया जा रहा है। जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं कि कक्षा छः से आठ के लिए यानी कि जूनियर के लिए अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत और उर्दू विषयों के लिए जो लिखित परीक्षा हुई थी जिसका आयोजन 10 दिसंबर को किया गया था, तो इसके लिए जो क्वेश्चन पेपर की सीरीज ए है और साथ ही साथ इसका जो प्रोविजनल आंसर की है ये 11 दिसंबर को आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध है। कहा यह जा रहा है कि जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए हैं, सम्मिलित हुए हैं, वे लोग वेबसाइट पर जाएं और जो प्रश्न पुस्तिका है सीरीज ए वाली उसको डाउनलोड कर लें और प्रोविजनल आंसर की भी डाउनलोड कर लें। इसके बाद अपने उत्तर का मिलान कर लें। अगर किसी प्रश्न के उत्तर पर उनको संदेह है तो किसी उम्मीदवार को उक्त विषयों के किसी भी प्रश्न के औपबंधिक उत्तर पर अगर आपत्ति हो तो वे अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन करते हुए डैशबोर्ड पर दिनांक 12 से लेकर 14 तक यानी कि 12, 13 और 14 तक आपत्ति जो है वो प्रमाणिक स्रोत और साक्ष्य के साथ अपलोड कर दें। इसके अलावा अगर आप ईमेल करते हैं, स्पीड पोस्ट करते हैं तो ये मान्य नहीं होगा। तो ध्यान दीजिएगा कि 10 तारीख को जो परीक्षा हुई है इसके लिए जो ऑब्जेक्शन है वो 12, 13 और 14 को आमंत्रित किए गए हैं। अभ्यर्थी जो है ऑनलाइन ऑब्जेक्शन अपना दर्ज करवा सकते हैं। साथ ही साथ जो परीक्षा हुई थी यहाँ पर 9 तारीख को, 9 दिसंबर को, 9 दिसंबर को कक्षा 6, 7, 8 के गणित और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और भाषा विषय के लिए जो परीक्षा हुई थी, तो इसके लिए भी जो सीरीज ए की क्वेश्चन बुकलेट है और प्रोविजनल आंसर की है इसको भी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दिया गया है। जो अभ्यर्थी 9 तारीख की परीक्षा में यानी कि गणित और विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और भाषा की परीक्षा में शामिल हुए हैं, वे अभ्यर्थी भी अपने उत्तर का मिलान कर लें। और अगर किसी उम्मीदवार को ये जो विषय हैं उनमें किसी भी प्रश्न के औपबंधिक तो अगर इनको कोई संदेह है तो यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन कर लें और साथ ही साथ 11, 12 और 13 तारीख को अपनी आपत्ति दर्ज करवा दें।
सबसे बड़ी बात फ्रेंड्स यहाँ पर ये है कि अगर अच्छा कई बार ये सवाल पूछा भी गया था कुछ अभ्यर्थियों के द्वारा कि सर ऑब्जेक्शन के लिए प्रति प्रश्न कितने रुपए लिए जा रहे हैं। जैसा कि आपने देखा था सी टेट हो, यूपी टेट हो या फिर यूपी की कोई भी भर्ती हो, तो यहाँ पर क्या होता है कि ऑब्जेक्शन के लिए फीस होती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप ऑब्जेक्शन करते हैं तो पर क्वेश्चन आपको एक रुपये भी फीस नहीं देनी है, यानी कि कोई भी फीस नहीं दी जा रही है। ठीक है, तो कुछ भी आपको भुगतान नहीं करना है, आप जितने चाहें उतने ऑब्जेक्शन लगा सकते हैं और यहाँ पर कोई भी फीस आपको नहीं देनी है। तो ये बात बिल्कुल क्लियर है कि प्रति प्रश्न कोई भी फीस जमा नहीं हो रही है, लेकिन अभ्यर्थी समय सीमा का ध्यान रखें। यूपी पुलिस की भर्ती आने वाली है। ये भर्ती बहुत लंबे समय से जो है अवेटेड है, बहुत सारे अभ्यर्थी इसका वेट कर रहे हैं। फिलहाल पदों की संख्या बासठ हज़ार के आसपास है और जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक परीक्षा एजेंसी का चयन ये कर लिया गया है और अब इसका जो विज्ञापन है वो दिसंबर के अंत तक या जनवरी के पहले सप्ताह में शुरू हो सकती है। मतलब इसका जो विज्ञापन है वो दिसंबर के अंतिम सप्ताह में या फिर जनवरी में आ सकता है। बोर्ड ने परीक्षा एजेंसी के चयन की प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली है। तो ये अच्छी बात है कि जो परीक्षा एजेंसी है वो लगभग तय की जा चुकी है। चयन के कड़े मापदंडों की वजह से यह प्रक्रिया देर से शुरू हो रही है। प्रदेश सरकार ने कांस्टेबल के बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पदों के साथ जेल वार्डर के दो हज़ार आठ सौ तैंतीस, पुलिस सब इंस्पेक्टर के दो हज़ार चार सौ उनहत्तर और पुलिस रेडियो ऑपरेटर के दो हज़ार चार सौ तीस, लिपिक संवर के पाँच सौ पैंतालीस, कंप्यूटर ऑपरेटर के आठ सौ बहत्तर और कंप्यूटर प्रोग्रामर के पचपन तथा कुशल खिलाड़ी कोटे से 521 पदों पर भर्ती का दायित्व पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड को सौंपा है। तो ये जानकारी यहाँ पर मिल रही फ्रेंड्स। इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे तो एएसओ एआरओ अभ्यर्थियों का आयोग के कार्यालय पर प्रदर्शन। तो जैसा कि आप जानते हैं कि 2019 की भर्ती है और ये परीक्षा यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा करवाई गई है और अभ्यर्थी लगभग 40 दिनों से अधिक समय बीत चुका है। लखनऊ के इको गार्डन में रिजल्ट के लिए अभ्यर्थी जो हैं वो परेशान हैं। कई बार इसकी न्यूज़ में भी आप लोगों को दे चुका हूँ। तो अभ्यर्थियों ने फिलहाल अब यहाँ पर गोमती नगर स्थित आयोग के कार्यालय पर प्रदर्शन किया और ये कहा कि 2019 में शुरू हुई भर्ती प्रक्रिया की परीक्षा हुए डेढ़ साल से अधिक समय जो है बीत चुका है। तो अब इसका जो परिणाम है अगर अभी जारी नहीं किया गया तो लोकसभा चुनाव की आचार संहिता लग जाएगी, ऐसे में उनका परिणाम और भी डिले होगा। तो अभ्यर्थियों का एक प्रतिनिधिमंडल आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार और सचिव से मुलाकात की उन्होंने। उन्होंने बताया कि भर्ती में पीजी और समकक्ष डिग्री की जांच और कंप्यूटर आज सर्टिफिकेट की जांच होनी है। तो गठित कमेटी की आवश्यक प्रक्रिया पूरी होने के साथ जल्द ही परिणाम जारी कर दिया जाएगा, ये जानकारी यहाँ पर दी गई है अभ्यर्थियों को। और फ्रेंड्स यहाँ पर एमटीएस से कुल एक हज़ार सात सौ तिहत्तर पद भरे जाने की जानकारी मिल रही है। आपको पता ही होगा कि इसके लिए जो कुल आवेदन आए थे वो छब्बीस लाख नौ हज़ार सात सौ सतहत्तर अभ्यर्थी थे, उन्होंने आवेदन किया था। और साथ ही साथ यहाँ पर परीक्षा में जो शामिल हुए, एक से चौदह सितंबर तक परीक्षा हुई थी, इसमें दस लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ पैंतीस अभ्यर्थी, मतलब लगभग इकतालीस प्रतिशत अभ्यर्थी ही परीक्षा में शामिल हुए थे। लगभग अट्ठावन दशमलव आठ प्रतिशत ने परीक्षा को छोड़ दिया था। तो इसका जो परिणाम है वो जल्द घोषित करने की तैयारी है एसएससी के द्वारा। आपको बताना चाहेंगे कि कर्मचारी चयन आयोग की ओर से मल्टीटास्किंग नॉन टेक्निकल स्टाफ और हवलदार, जिसमें Central Bureau of Indirect Taxes and Customs and Central Bureau of Narcotics exam 2023 के तहत एक हज़ार सात सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती होगी। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि पदों की संख्या मात्र एक हज़ार सात सौ तिहत्तर है। आवेदन आते हैं कुल छब्बीस लाख, परीक्षा में बैठते हैं दस लाख। और फिलहाल अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश और बिहार में आवेदन करने वाले जो अभ्यर्थी हैं उनकी संख्या होती है सात लाख निन्यानवे हज़ार, परीक्षा में बैठते हैं कितने, तीन लाख पैंसठ हज़ार। तो आवेदन तो हमेशा से ज़्यादा आते हैं, लेकिन परीक्षा में बैठने वाले कम होते हैं और सीरियस एस्पिरेंट कम होते हैं। जैसे कि आप लोगों ने देखा कि इस बार आर ओ ए आर ओ की परीक्षा में लगभग ग्यारह लाख के आसपास आवेदन हुए हैं। अब यकीन मानिए कि परीक्षा में लगभग सात लाख से आस, सात लाख छः लाख भी बैठ जाएँ तो बहुत बड़ी बात है। आवेदन करना अलग बात है। एनपीएस से पहले चयनित शिक्षकों को मिलेगी पुरानी पेंशन, तो ये एक बड़ी शानदार जो है न्यूज़ निकल के सामने आई है Allahabad High court की ओर से। Allahabad High court ने कहा है कि विज्ञापन संख्या एक बटा दो हज़ार दो के तहत नई पेंशन योजना लागू होने के बाद नियुक्त सहायक अध्यापक याचियों को पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ देने का निर्देश दिया गया है। कोर्ट ने अपने निर्णय में कहा कि नई पेंशन स्कीम लागू होने से पहले के विज्ञापन से चयनित, मतलब जो नई पेंशन स्कीम थी जब वो लागू हुई उसके पहले के विज्ञापन से चयनित जो यहाँ पर मतलब अध्यापक हैं उनको पुरानी पेंशन का लाभ दिया जाएगा। इसी के साथ कोर्ट ने सरकार के इस तर्क को मानने से इनकार कर दिया कि सहायक अध्यापकों की नियुक्तियां नई पेंशन स्कीम लागू होने के बाद की गई हैं, इस कारण वे नई पेंशन में होंगे। तो यह आदेश न्यायमूर्ति विकास बुधवार ने नंदलाल यादव समेत कई याचिकाओं पर दिया है। कहा गया था कि सभी सहायक अध्यापकों की नियुक्तियां एक अप्रैल 2005 के बाद की गई हैं, इस कारण वे पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ पाने के हकदार नहीं हैं, वे नई स्कीम में आते हैं। याचिकाओं में से चुनौती दी गई। याचिकाओं पर अधिवक्ता आलोक कुमार यादव की दलील थी कि याची के साथ चयनित और नियुक्त अन्य सभी अध्यापकों को पुरानी पेंशन स्कीम का लाभ मिल रहा है, लेकिन याचियों को इसका लाभ नहीं दिया जा रहा है, उनके साथ भेदभाव किया जा रहा है। अन्य चयनित सहायक अध्यापकों की नियुक्तियां नई पेंशन स्कीम लागू होने से पहले हो गई थी, जबकि याचियों को विभाग की गलती के कारण ज्वाइन नहीं कराया गया। उन्होंने कहा कि वर्ष 2002 में सहायक अध्यापकों की भर्ती विज्ञापित की गई थी। कब? 2002 में। उनतीस नवंबर 2004 को इंटरव्यू हुआ, 24 दिसंबर 2004 को परिणाम आया। तो घोषित परिणामों के आधार पर अधिकतर अध्यापकों को नियुक्ति पत्र देकर ज्वाइन करा दिया गया। याचियों को मिले प्लेसमेंट पर कॉलेज मैनेजमेंट ने ज्वाइन नहीं कराया। मतलब यहाँ पर जो गलती निकल रही है वो कॉलेज मैनेजमेंट की निकल रही है।
तो अगर गलती कॉलेज मैनेजमेंट की है तो फिर ऐसी स्थिति में उनकी जो नियुक्ति है वो पुरानी मानी जाएगी। तो यही कहा जा रहा है कि याचियों की नियुक्ति एवं ज्वाइनिंग नई पेंशन स्कीम लागू होने के बाद हुई, इस कारण उन्हें नई पेंशन स्कीम से आच्छादित मानते हुए पुरानी पेंशन योजना का लाभ देने से इनकार किया गया था। कोर्ट ने इसे सही नहीं माना है। तो फिलहाल बहुत अच्छी बात है कि बहुत सारे लोगों को पुरानी पेंशन का लाभ मिलेगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा जो नया चैनल है Only GS MasterClass, इस पर हम आपको सिर्फ जीएस के लिए तैयारी करवाते हैं। फिलहाल आर ओ आर ओ को टारगेट करते हुए करंट अफेयर, पी वाई क्यू यानी कि पिछले साल के जो क्वेश्चन पेपर हैं और जो स्ट्रेटजी वगैरह होती है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर हम उपलब्ध करवा रहे हैं। अगर हम देखें तो जो लेटेस्ट है उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर यानी कि 2021 का जीएस का जो पेपर है, साथ ही साथ हम यहाँ पर प्रश्नों को इस तरीके से रख रहे हैं ताकि आपकी जो तैयारी है वो आने वाली परीक्षा के लिए भी होता रहे। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक भी मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि इसकी तैयारी आप लोग जरूर कीजिएगा, यानी कि एक प्रॉपर तरीके से आपकी तैयारी यहाँ पर करवाई जा रही है। तो जो अभ्यर्थी आर ओ आर ओ की और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए जीएस की तैयारी करना चाहते हैं वे लोग इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। तो फिलहाल यहाँ पर जो है आपको सभी चीज़ें उपलब्ध करवाई जा रही हैं, जैसे कि आपको जीएस के में स्ट्रेटेजी के करंट अफेयर, स्ट्रेटजी और पी वाई क्यूज, ये सारे वीडियोज आपको लगातार दिए जा रहे हैं। तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much, have a great day, जय हिंद।